बाई इस फिल्मों में तो हमने कई सिंगम पुलिस वाले देखे हैं लेकिन क्या आपने कभी रियल लाइफ में एक सिंगम पुलिस वाला देखा हैं चलिए हम आज इस वीडियो में आपको एक रियल सिंगम पुलिस वाले से मिलवाते हैं ये रियल सिंगम पुलिस वाला एक IPS अफसर रह चुकाया और लोग सच में उन्हें प्यार से सिंगम अन्ना के नाम से बुलाते हैं उन्हें देखकर बड़े-बड़े बड़े बदमाशों के पसीने छूट जाते हैं कौन है ये ओफिसर चलिए जान दरसल ये हैं तमिलाडू में रहने वाले के अन्ना मलाई के बाद उन्हें तमिलाडू से एक नैशनल पॉलिटिकल पार्टी जोइन की और एक यंग नैशनलिस्ट लीडर के तोर पे यंग जनरेशन में नैशनलिजम की स्पिरिट को जगाने का आज वो काम कर रहे हैं साथ ही उन्होंने कुरान और हदीश पर भी काफी जादा रिसर्च की है उनके मताबिक एक्स्ट्रीम आइडिलोजी इसलामिक टेरिरिजम को जन्म देती है यही नहीं, तमिलाडू के लोग और कई लीडर उन्हें तमिलाडू के फ्यूचर लीडर और सीम के तोर पर देखते हैं कैस के अन्ना मलाई के राश्ट्रवादी स्पिरिट के लिए हम उन्हें प्रणाम करते हैं जानी, ना तलवार की धार से, ना गोलियों की बोचार से, बंदा डरता है तो परवर्दिगार से Guys, मैं ते डायलोग अच्छे से नहीं बोल पाया, लेकिन ये डायलोग आपने जरूर मशूर एक्टर राज कुमार जी के मुझ से सुना होगा लेकिन अगर मैं आपसे कहूं की राज कुमार जी के कुछ डायलोग उन्होंने नहीं बलकि मशूर कॉमेडी एक्टर जोनी लीवर ने बोले थे, तो आप क्या कहेंगे चलिए जानते इसके पीछे का सच, दरसल जवाब फिल्म की शूटिंग दोरानी राज कुमार जी को पता चला कि उन्हें थ्रोट कैंसर हो गया है लेकिन उन्होंने बिना किसी को बताये शूटिंग जारी रखी फिल्म की शूटिंग पूरे होने के बाद जब डबिंग की बारी आई तो फिल्म के परडूसर केसी शर्मा को पता चला कि राज कुमार की आवाज पहले जैसी दमदार नहीं निकल पा रही है जब उन्होंने इस बारे में राज कुमार जी से बात की तो राज कुमार जी ने बताया कि उन्हें थ्रोट कैंसर हो चुका है जिसकी वज़े से वो अपनी दमदार आवाज को खो चुके हैं इसके बाद केसी शर्मा काफी परिशान हो गए लेकिन वो कहते हैं ने कि जहां चाह वहां रहा उन दिनों जोनी लिवर बड़े बड़े सूपर स्टार की मिमिकरी करने के लिए काफी मशूर हुआ करते थे यही नहीं वो राज कुमार की मिमिकरी भी हूब हूब कर दिया करते थे बस फिर क्या था जोनी लिवर को फिल्म के डबिंग के लिए बुलाया गया और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि साल 1995 में हिट हुई जवाब फिल्म में एक भी डायलोग राजकुमार साब के आवाज में नहीं था बलकि उनकी जगा पर जोनी लिवर के आवाज को इस्तमाल क बनता है हनुमान जी ब्रह्मचारी थे ये तो हम जानते हैं पर क्या आपको ये पता है कि हनुमान जी का विवा भी हुआ था पर हनुमान जी का विवा किस से हुआ और कैसे हुआ और उसके बावजूद भी वो ब्रह्मचारी कैसे थे दरसल हनुमान जी के गुरू थे सूरे जिनने नो दिव्य विद्याओं का ज्यान था और वही दिव्य विद्याओं हनुमान जी भी पाना चाहते थे और नो विद्याओं में से सूरे देव ने हनुमान जी को पांच विद्याओं दे दी थी लेकिन चार विद्याओं को पाने के लिए उन्हें विवा करना जरूरी इसही वजह से हनुमान जी की शादी सूरेटेव की पुत्री दैवी सुवर्चला से की गई थी, पर विवा के बावजूद भी हनुमान जी ने अपना ब्रह्मचर जीवन नहीं छोड़ा था, क्योंकि देवी सुवर्चला जी का जन्म हनुमान जी के ज्ञान प्राप्ति के ल उनका रिष्टा बहुत मजबूत हो जाता है वैसे आपको इसके पहले तक हन्मान जी की विवा की ये बात पता थी और अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा